हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का online study academy में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे जो मई 2022 की प्रतियोगिता दर्पण आई है, तो उसमें जो इंपॉर्टेंट सार संग्रह दिए हुए हैं, इसके अलावा वहाँ पे कुछ राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्मरणीय तथ्य भी हैं, तो इन सभी चीज़ों पे हम नज़र डालेंगे। और ये सारी चीज़ें आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली जो सार संग्रह होता है ये तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो सेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। मेक श्योर वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए भारतीय इतिहास एवं संस्कृति के कुछ एमसीक्यू हैं, इन्हें देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, किस शासक के शासनकाल में प्रयाग में प्रति पाँचवें वर्ष एक समारोह का आयोजन होता था जिसे महामोक्ष परिषद कहा जाता था? तो शासक थे हर्षवर्धन। ठीक है, तो इनके शासनकाल में हाँ, प्रति पाँचवें वर्ष एक समारोह का आयोजन होता था जिसका नाम महामोक्ष परिषद होता था। तो आपको इसमें इस समारोह का नाम याद रखना है और इस शासक का नाम याद रखना है हर्षवर्धन। इसके बाद है महापाषाण संस्कृति 1500 से 1000 ईसा पूर्व हमें दक्षिण भारत के उस ऐतिहासिक युग से परिचित कराती है जब महापाषाण काल में उपयोग में क्या लाए जाते थे। तो उस समय महापाषाण युग में यूज़ में लाए जाते थे, उपयोग में लाए जाते थे बड़े पत्थरों से घेरी गई समाधियाँ, यानी कि जो कब्र होती हैं। ठीक है, तो बड़े पत्थरों से घेरी गई समाधियाँ इसका राइट आंसर है। आगे है बौद्ध मत के विस्तार के बारे में सबसे पहला प्रामाणिक साक्ष्य किसे माना गया है? तो जो अशोक के शिलालेख थे, ठीक है, अशोक के शिलालेख को बौद्ध मत के विस्तार के बारे में सबसे पहला प्रामाणिक साक्ष्य माना गया है। इसके बाद है एक वर्ड देखिए, न्यूमिस्मैटिक्स। ठीक है, तो क्वेश्चन में पूछ रहा है न्यूमिस्मैटिक्स क्या है, किसे न्यूमिस्मैटिक्स कहा जाता है? तो जो सिक्के हैं और धातु हैं, तो सिक्कों और धातुओं के अध्ययन जो होता है, जो स्टडी होती है सिक्कों की और धातु की, इसके स्टडी यानी अध्ययन को कहा जाता है न्यूमिस्मैटिक्स। अगला है वैदिक काल में किस यज्ञ में सुरा का प्रयोग किया जाता था? देखिए सौत्रामणि। ठीक है, सौत्रामणि यज्ञ में सूरा का प्रयोग किया जाता था। कब? वैदिक काल में। फिर किस युग में मानव भोजन संग्रह करने लगा था? तो मानव यानी कि हम नवपाषाण युग से भोजन का संग्रह करने लगे थे, नवपाषाण युग। फिर है महेंद्रादित्य की उपाधि किसने धारण की थी? तो कुमार गुप्त ने धारण की थी। कौन सी उपाधि? महेंद्रादित्य की। तो दोनों चीज़ आपको याद रखनी है। फिर ईसा की प्रारंभिक सदियों में भारत तथा रोम के बीच घनिष्ठ व्यापारिक संबंधों की सूचना किस पुरास्थल की खुदाई से प्राप्त होती है? तो आरिकमेडु। आरिकमेडु से हमें सूचना मिलती है ईसा के प्रारंभिक सदियों में भारत तथा रोम के बीच घनिष्ठ व्यापारिक संबंधों की, आरिकमेडु।
फिर है, भारत की रुई अन्य रुइयों से अधिक सफ़ेद है, ये जो विचार है ये किसका था? तो ये विचार था मेगस्थनीज का। ठीक है, मेगस्थनीज का विचार था कि भारत की जो रुई है, ये जो बाकी जगह रुई मिलती हैं इनसे अधिक सफ़ेद है। इसके बाद है, हर्षचरित में किस शासक को हूण हरिण केसरी कहा गया है? तो प्रभाकर वर्धन, याद रखना आपको, प्रभाकर वर्धन को कहा गया है हूण हरिण केसरी, कब? हर्षचरित में। इसके बाद है राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन, इसके एमसीक्यू हैं तो इन्हें भी देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, हिंदू और मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचक मंडल का प्रावधान किसके द्वारा किया गया था? तो मिंटो मार्ले सुधार द्वारा किया गया था। मिंटो मार्ले सुधार के द्वारा हिंदू और मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचन मंडल का प्रावधान किया गया था। इसके बाद किस सत्र में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज यानी कि पूर्ण स्वतंत्रता को अपना लक्ष्य घोषित किया था? तो लाहौर उन्नीस सौ उनतीस का जो सत्र था, यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज को अपना लक्ष्य घोषित किया गया था, लाहौर उन्नीस सौ उनतीस का सत्र। फिर है, किसने एक बार टिप्पणी की थी कि नेहरू एक देशभक्त हैं जबकि जिन्ना एक राजनेता है? तो सर मोहम्मद इकबाल ने टिप्पणी की थी कि नेहरू जी एक देशभक्त हैं जबकि जिन्ना एक राजनेता हैं। इसके बाद किसने कहा था कि साइमन कमीशन रिपोर्ट को बकवास के ढेर पर फेंक दिया जाना चाहिए? तो महात्मा गांधी जी ने कहा था कि साइमन कमीशन की जो रिपोर्ट है इसको बकवास के ढेर में फेंक देना चाहिए। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत विभाजन के बाद किसे संयुक्त रक्षा समिति, जिसे सैनिक कर्मचारियों, हथियारों व युद्ध सामग्रियों के विभाजन की जिम्मेदारी सौंपी गई थी, उसका सर्वोच्च सेनापति बनाया गया था? तो रेडक्लिफ जी को बनाया गया था सेनापति। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिन को मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस के रूप में घोषित किया गया था? तो 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस के रूप में घोषित किया गया था। फिर साइमन कमीशन का भारतीयों ने बहिष्कार क्यों किया था? क्योंकि यह भारतीय प्रतिनिधित्व के बिना एक सर्वश्वेत आयोग था, इस कारण से साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया भारतीयों के द्वारा। नेक्स्ट है, 6 अप्रैल 1930 को भारत के इतिहास में अच्छी तरह से जाना जाता है, क्यों? क्योंकि जो तारीख है ये जुड़ी हुई है महात्मा गांधी जी के दांडी मार्च से, इस कारण से 6 अप्रैल 1930 को भारत के इतिहास में जाना जाता है अच्छी तरह। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी के साथ किस मुसलमान ने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाई थी? तो शौकत अली, नाम याद रखिएगा, महात्मा गांधी जी के साथ शौकत अली ने बाल गंगाधर तिलक जी की अर्थी उठाई थी। इसके बाद है, भारत के शासन में एक प्रतिनिधि और लोकप्रिय तत्व के को पेश करने का पहला प्रयास किसके द्वारा किया गया था? तो भारतीय परिषद अधिनियम 1909 के तहत भारत के शासन में एक प्रतिनिधि और लोकप्रिय तत्व को पेश करने का प्रयास किया गया था पहला।
इसके बाद है भारतीय राज्य व्यवस्था एवं संविधान। तो यहाँ पहला क्वेश्चन है, देखिए, लॉकडाउन के दौरान भारत सरकार के द्वारा प्रायुक्त असाधारण शक्तियों को विधिक आधार निम्नलिखित में से किन कानूनों से प्राप्त हुआ? तो देखिए यहाँ पे डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 और इसके अलावा एपिडेमिक डिजीजेस एक्ट अठारह सौ संतानवे। तो दो यहाँ पे आपको कानून याद रखने हैं जिनके द्वारा लॉकडाउन के दौरान भारत सरकार द्वारा प्रायुक्त असाधारण शक्तियों को विधिक आधार यहाँ पे प्राप्त हुआ था। इसके बाद सर्वोच्च न्यायालय अपने द्वारा सुनाए गए किसी निर्णय या आदेश का पुनरावलोकन कर सकता है। ये जो व्यवस्था है ये संविधान के किस अनुच्छेद में उपबंधित है? तो ये अनुच्छेद एक सौ सैंतीस में उपबंधित है। फिर संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था की गई है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा विनिश्चित विधि भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर सभी न्यायालयों पर आबद्ध कर होगी? तो ये दिया गया है अनुच्छेद 141 पे। नेक्स्ट है, राज्य विधान परिषदों में सदस्यों की संख्या किस पर निर्भर करती है? तो ये निर्भर करती है विधानसभा की सदस्य संख्या उस पर, ठीक है। तो जो विधानसभा के सदस्य हैं उनकी संख्या के आधार पर राज्य विधान परिषदों में सदस्यों की संख्या निर्भर करती है। इसके बाद है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है? तो यह अनुच्छेद है अनुच्छेद संतावन, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद संतावन जो है ये राष्ट्रपति के पद के लिए पुनर्निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है। फिर संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधान के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकार प्रदान किए जाते हैं? तो ये पुरस्कार दिए जाते हैं अनुच्छेद 18 के तहत। फिर है, किसी राज्य में अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन सामान्यतः अधिकतम कितनी अवधि के लिए लगाया जा सकता है? तो अधिकतम राष्ट्रपति शासन जो है ये तीन वर्ष के लिए लगाया जा सकता है और ये अनुच्छेद 356 के अंतर्गत होता है। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। फिर है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका मतलब है कि भारतीय राज्य किसी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करते हैं। इसके बाद है, वे दो शब्द कौन से हैं जिनका समावेशन बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया था? तो जो शब्द है ये है समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष, ठीक है, समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष। तो इनको समावेशन, इनका समावेशन जो है ये बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य शामिल हैं? तो ये अनुच्छेद इक्यावन का में शामिल हैं। इसके बाद देखिए भारत एवं विश्व का भूगोल है, तो इसमें पहला क्वेश्चन है, कौन से ग्रह को सुबह और शाम का तारा कहा जाता है? तो आपने काफ़ी बार पढ़ा होगा, काफ़ी बार क्वेश्चन आ भी चुका है। तो जो शुक्र ग्रह है इसको सुबह और शाम का तारा कहा जाता है। फिर आकार के हिसाब से निम्नलिखित में से सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति।
फिर मौसम की भविष्यवाणी की जो होती है ये किसकी सहायता से ली जाती है? तो ये भूस्तरीय उपग्रह की सहायता से की ली जाती है, ठीक है। जो मौसम की भविष्यवाणी होती है ये भूस्तरीय उपग्रह की सहायता से ली जाती है। फिर केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर किस द्वीप पर स्थित है? तो जो पोर्ट ब्लेयर है जो कि राजधानी है अंडमान और निकोबार द्वीप की, ये स्थित है दक्षिण अंडमान में। फिर संसार की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ये है नील नदी। नील नदी कहाँ है? इजिप्ट में, यानी कि मिस्र में। फिर है पृथ्वी पर समुद्र तल से सबसे गहराई वाला स्थान कौन सा है? तो ये है मारियाना ट्रेंच, और ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना आपको। पृथ्वी पर समुद्र तल से सबसे गहराई वाला स्थान है मारियाना ट्रेंच। फिर दमन गंगा नदी से कहाँ बहती है? तो दादर नगर हवेली इसका राइट आंसर है। फिर है डूरंड रेखा जो है ये किन दो देशों के बीच का अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है? तो ये भारत और अफगानिस्तान के बीच की अंतर्राष्ट्रीय रेखा है डूरंड रेखा। फिर अंडमान निकोबार समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो ये है सैडल। सैडल जो है ये अंडमान और निकोबार समूह की सबसे ऊंची चोटी है। फिर है चमेरा बांध, ये बांध का नाम याद रखिएगा, चमेरा बांध। आपको बताना है कि भारत के किस राज्य पे है, तो ये है हिमाचल प्रदेश में। और हिमाचल प्रदेश में नदी कौन सी है? तो ये रावी नदी पर बना हुआ है चमेरा बांध, ठीक है। हिमाचल प्रदेश और रावी नदी और बांध का नाम चमेरा, ये तीन चीज़ आपको याद रखनी है। इसके बाद है यहाँ पे पर्यावरण एवं जैव विविधता। तो पहला क्वेश्चन है, जैव विविधता की प्रचुरता तथा क्षेत्र विशेषी जीवों की प्रमुखता वाले संवेदनशील स्थल को क्या कहते हैं? तो ऐसे स्थलों को कहा जाता है तप्त स्थल। फिर है पृथ्वी की सतह पर जल, वायु एवं भूमि सहित जीवों का मंडल क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है जीव मंडल। फिर है आई यू सी एन किस क्षेत्र में संलग्न संगठन है? तो ये जीव संरक्षण के क्षेत्र में संलग्न संगठन है आई यू सी एन। फिर है निरंतर ह्रास के कारण शीघ्र ही संकटग्रस्त की श्रेणी में आने की आशंका वाली जाति को क्या कहते हैं? तो ऐसी जाति को कहा जाता है सुभेद्य जाति। फिर अब पृथ्वी के वायुमंडल में ओजोन की उपस्थिति से क्या होता है? तो जो पराबैंगनी किरणें होती हैं जो कि सूरज से आती हैं हानिकारक किरणें, इनको पृथ्वी के भीतर प्रवेश करने में रोकती है, प्रवेश करने से रोकती है जो ओजोन लेयर है ये, ठीक है। तो ओजोन का यूज़ क्या है पृथ्वी में? तो जो पराबैंगनी किरणें हैं इनको भीतर प्रवेश करने से रोकती है ओजोन। फिर अब पहाड़ों पर काफ़ी नमी व जल होता है, फिर भी यहाँ मारुतिबद्ध क्यों होते हैं? क्योंकि ढलानों के कारण पानी बह जाता है और पौधों द्वारा उपयोग में नहीं लाया जाता है।
फिर एक पारिस्थितिकी तंत्र में उत्पादकों एवं उपभोक्ताओं की संख्या को कौन निश्चित करते हैं? तो जलवायु संबंधी कारक निश्चित करते हैं एक पारिस्थितिक तंत्र में उत्पादकों एवं उपभोक्ताओं की संख्या। फिर है मोल्लेम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो यह है गोवा में। फिर है डेजर्टिफिकेशन यानी कि मरुस्थली भवन किससे होता है? तो ये होता है बहुत उच्च तापमान एवं कम वर्षा के कारण। इसके बाद पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? तो सूर्य है प्रमुख स्रोत कहाँ पे? पारिस्थितिक तंत्र में। इसके बाद देखिए भारतीय अर्थव्यवस्था है। सबसे पहले है आर्बिट्रेज का अभिप्राय क्या है? तो स्वतंत्र विदेशी मुद्रा बाजार में कम मूल्य पर क्रय की गई मुद्रा की अन्यत्र ऊंचे मूल्य पर बेचने की जो क्रिया है इसको आर्बिट्रेज कहते हैं। फिर है बी एन युगांधर समिति किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये समिति संबंधित है राष्ट्रीय सामाजिक सहायता योजना से। फिर है प्रत्येक पूर्ति अपनी मांग स्वयं पैदा करती है, ये जो नियम है ये किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो ये जे बी से के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। फिर है विश्व व्यापार संगठन, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पंचानवे में। इसके बाद है भारत में शेयर बाजार के लिए मुख्य नियंत्रक का कार्य कौन सा संगठन करता है? तो सेबी, आपने सुना होगा, securities and exchange board of India यानी कि भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड, ये भारत में शेयर बाजारों के लिए मुख्य नियंत्रक का कार्य करता है। फिर अब भारत में कर्मचारियों के महंगाई भत्ते निर्धारित करने का आधार क्या होता है? तो ये होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स यानी कि सीपीआई, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। फिर कौन से सूचकांक मानव विकास सूचकांक यानी कि एचडीआई की गणना में सम्मिलित किए जाते हैं? तो इसमें है जीवन प्रत्याशा, शिक्षा और प्रति प्रति व्यक्ति आय। फिर उद्योगों के तीव्र विकास तथा औद्योगिकीकरण की रणनीति मुख्य रूप से किस योजना का अंग थी? तो ये द्वितीय योजना का अंग थी, औद्योगिकी तीव्र विकास तथा औद्योगिकीकरण। फिर केंद्र सरकार द्वारा घोषित योजना संगम योजना, ठीक है, संगम योजना जो है ये किस वर्ग के कल्याण पर ध्यान केंद्रित किया गया है इस योजना में? तो इसमें विकलांग वर्ग के जो व्यक्ति हैं इनके कल्याण को ध्यान में केंद्रित रख के शुरू किया गया था संगम योजना। फिर वित्त आयोग का प्रमुख कार्य क्या है? तो इसका कार्य है केंद्रीय करों में राज्यों के भाग तथा केंद्र द्वारा राज्यों के लिए दी जाने वाली जो वित्तीय सहायता है इसके सिद्धांत को निर्धारित करना, ये कार्य है वित्त आयोग का। इसके बाद है सामान्य विज्ञान और तकनीकी। सबसे पहले है विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो विटा, विटामिन ए का रासायनिक नाम यानी कि केमिकल नेम है रेटिनॉल। फिर मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित कहाँ पे होता है? तो ये होता है यकृत में। फिर है विटामिन ए एवं बी के आविष्कारक कौन थे? तो मैकोलम।
मैकुलम आविष्कारक थे विटामिन ए एवं वी के। फिर है परजीनी फसल यानी कि ट्रांसजेनिक क्रॉप स्वर्ण चावल किस वांछनीय लक्षण के लिए तैयार की गई है? तो ये तैयार की गई है विटामिन ए के लिए। फिर है विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी वन का रासायनिक नाम है थायमिन। फिर विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है? तो ये है एस्कॉर्बिक एसिड। फिर है कैल्सीफेरॉल रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम क्या है? तो इसे विटामिन डी कहा जाता है, यानी कि विटामिन डी का केमिकल नेम है कैल्सीफेरॉल। फिर है जब किसी तत्व के परमाणु की एक से ज़्यादा द्रव्यमान संख्या होती है तो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है आइसोटोप। नेक्स्ट है किसी परमाणु का परमाणविक संख्या से किसकी संख्या का पता चलता है? तो परमाणविक संख्या से उस परमाणु के प्रोटॉन की संख्या का पता चलता है। फिर है लोहा अयस्क से लोहा विनिर्मित करने की प्रक्रिया जो होती है इसे क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है परिष्करण। नेक्स्ट है शिक्षा एवं बाल मनोविज्ञान। तो पहला क्वेश्चन है कोहलर यह सिद्ध करना चाहता था कि जो सीखना है ये एक संज्ञानात्मक संकार्य है। फिर है क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था स्किनर द्वारा। फिर है मानसिक आयु का प्रत्यय किसने दिया था? तो इस ये दिया गया था बिने साइमन के द्वारा। फिर सूक्ष्म शिक्षण चक्र का प्रथम पद कौन सा होता है? प्रथम पद है योजना बनाना। फिर है थार्नडाइक ने अपने सिद्धांत में किस सार, किस शीर्षक से सिद्ध किया था? तो अधिगम के प्रयास एवं भूल, ये शीर्षक था, ठीक है। तो थार्नडाइक ने अपने सिद्धांत को इस शीर्षक से सिद्ध किया था, अधिगम के प्रयास एवं भूल, ये आपको शीर्षक याद रखना है। फिर है छात्र के अवांछित व्यवहार के संशोधन हेतु सबसे प्रभावी विधि कौन सी है? सबसे प्रभावी विधि है अवांछित व्यवहार के कारणों का पता लगाना तथा उपचारों का सुझाव देना। इसके बाद जो संबंध स्किनर का चूहों से एवं थार्नडाइक का बिल्लियों से था, वही संबंध कोहलर का वन मानुषों से था। फिर है मिरर ड्राइंग परीक्षण, ये निम्नलिखित में किसके मापन हेतु प्रयुक्त होता है? तो ये अधिगम के मापन हेतु प्रयुक्त होता है मिरर ड्राइंग परीक्षण। फिर है गोलमैन के अनुसार भावनात्मक बुद्धि के कितने भाग होते हैं? तो गोलमैन के अनुसार जो भावना भावनात्मक बुद्धि है इसके पांच भाग होते हैं। इसके बाद है द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म, ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? इसके लेखक हैं स्किनर, ठीक है। तो पुस्तक का नाम भी आपको याद रखना है द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म, और लेखक का नाम याद रखना है स्किनर।
इसके बाद है संप्रेषण संचार। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, भारत में काला रंग मृत्यु का प्रतीक है, जबकि सुदूर पूर्व में श्वेत रंग मृत्यु का प्रतीक है। संचार के किस बाधा को ये प्रदर्शित करता है? तो ये सांस्कृतिक बाधाएं को प्रदर्शित करता है। फिर अब प्रभावी श्रवण में शामिल क्या है? तो शब्दों का सुन सुनना और अर्थ को समझना और उसके बाद उसे याद करना यानी कि स्मरण करना, यह प्रभावी श्रवण में शामिल है। फिर अंतर्वैयक्तिक संचार की सफलता किस पे निर्भर करती है? तो ये आपसी विश्वास व समझ पे निर्भर करती है। इसके बाद विचारों और संदेशों को मौखिक और गैर मौखिक संकेतों में बदलना, ये किस रूप में जाना जाता है? इसे इनकोडिंग कहा जाता है। इसके बाद संचार की वह विधि जिसमें एक ही स्रोत को बड़ी संख्या में रिसीवर को एक साथ सूचना प्रेषित करना शामिल है, यह क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है जनसंचार। फिर अंतर्वैयक्तिक संचार में पक्षकार महत्व किसे देते हैं? तो यहाँ पे सूचनाओं के भावार्थ को महत्व दिया दिया जाता है। फिर है मुंह से निकला हुआ शब्द वापस नहीं आता, अंतर्वैयक्तिक संचार के ये किस सिद्धांत को इंगित करता है? तो ये अपरिवर्तनीयता का जो सिद्धांत है इसको इंगित करता है। फिर अवकाश न देने पर कर्मचारी द्वारा प्रबंधक पर हमला, ये समस्या है, इसको किसके द्वारा हल किया जा सकता है? तो इसको भावात्मक समझ से हल किया जाता है। इसके बाद है कालिक संप्रेषण का अध्ययन जो है इसे क्या कहा जाता है? तो जो कालिक संप्रेषण का अध्ययन है इसे क्रोनोमिक्स के रूप में जाना जाता है। फिर है दूसरे व्यक्तियों की भावनाओं को पहचानना, समझना व चिंताओं से सक्रिय रूप से रुचि लेना, ये क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है पुरानुभूति। इसके बाद खेलकूद के कुछ क्वेश्चन हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, टेनिस के किन स्पर्धाओं को ग्रैंड स्लैम स्पर्धाएं कहा जाता है? तो चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, ऑस्ट्रेलियाई ओपन, फ्रेंच ओपन, विंबलडन और अमेरिकन ओपन यानी कि अमेरिकी ओपन। तो ये चार स्पर्धाएं हैं जिन्हें ग्रैंड स्लैम कहा जाता है। और ये जो फ्रेंच ओपन है इसे एक और नाम से जाना जाता है जो कि है रोलैंड गैरोस। ठीक है, इसके बाद ओलंपिक में भाग लेने वाली भारत की ओर से पहली महिला का नाम क्या था? तो ये थी मेरी लीला रो। और इनका नाम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ओलंपिक में भाग लेने वाली भारत की ओर से ये पहली महिला थी, इसलिए ध्यान रखिएगा मेरी लीला रो। फिर शतरंज खेल में जो बोर्ड होता है, चेस बोर्ड होता है, उसमें कितने वर्ग होते हैं? तो उसमें चौंसठ वर्ग होते हैं। फिर फुटबॉल का जो गोल पोस्ट है इसकी चौड़ाई कितनी होती है? तो इसकी चौड़ाई होती है चौबीस दशमलव छः छः फीट यानी कि सात दशमलव तीन दो मीटर की।
फिर राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो उनतीस अगस्त को मनाया जाता है राष्ट्रीय खेल दिवस। फिर जो क्रिकेट की जो पिच होती है इसकी लंबाई कितनी होती है? तो इसकी लंबाई होती है बीस दशमलव एक दो मीटर की। फिर है बनाना किक, ये जो शब्द है ये किस खेल से संबंधित है? ये फुटबॉल से संबंधित है। फिर है क्रिकेट से संबंधित प्रेमदासा जो स्टेडियम है ये कहाँ पे है? तो ये श्रीलंका के कोलंबो में है प्रेमदासा स्टेडियम। फिर हॉकी में कितनी दूरी से पेनाल्टी का जो स्ट्रोक है ये मारा जाता है? तो जो पेनाल्टी स्ट्रोक है ये हॉकी में आठ गज की दूरी से मारा जाता है। फिर है क्रिकेट की किस टेस्ट श्रृंखला से एशेज कप संबंधित है? तो देखिए एशेज कप जो है ये टेस्ट का टूर्नामेंट है, एक सीरीज़ है जो कि ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में खेला जाता है। इसके बाद कृषि है, तो कृषि में पहला क्वेश्चन है I R बीस किस चीज़ की अधिक पैदावार होने वाली किस्म है? तो ये चावल की एक किस्म है। फिर अब भारत में वह कौन सा राज्य है जहाँ आलू की प्रति हेक्टेयर पैदावार सर्वाधिक होती है? तो यह है पंजाब। फिर अब भारतीय दलहन शोध संस्थान ये कहाँ पे है? तो ये है कानपुर में। फिर अब भारत में कृषि को दुष्प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा है? तो यह है वृष्टि। फिर है उस खाद्य फसल का नाम बताइए जो भारत में सबसे अधिक उपज देती है, तो सबसे अधिक होता है चावल। फिर है भारतीय सब्जी शोध संस्थान कहाँ पे स्थित है? तो ये है बनारस यानी कि वाराणसी में। फिर है गेहूं का वानस्पतिक नाम क्या है? तो ये है ट्रिटिकम एस्टिवम। ठीक है, ये गेहूं का वानस्पतिक नाम है ट्रिटिकम एस्टिवम। फिर है जगन्नाथ क्या है? तो ये चावल की उपपरिवर्तन किस्म है जगन्नाथ। फिर है चने का वानस्पतिक नाम क्या है? चने का वानस्पतिक नाम है साइसर एरिटीनम, साइसर एरिटीनम। फिर अब भारत में सबसे अधिक दाल का उत्पादन कौन सा राज्य करता है? इसका आंसर है मध्य प्रदेश। ठीक है, मध्य प्रदेश में होता है सबसे अधिक दाल का उत्पादन। इसके बाद है कंप्यूटर ज्ञान। तो कंप्यूटर ज्ञान में पहला क्वेश्चन है magnetic tapes, floppy disk, optical disk, flash memory और हार्ड डिस्क, ये किसका उदाहरण है? तो ये है सेकेंडरी मेमोरी यानी कि सहायक मेमोरी। फिर है लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? तो ये है एक multi user multitasking operating system Linux. फिर अगला क्वेश्चन ओडीबीसी का फुल फॉर्म क्या है? तो ओडीबीसी का फुल फॉर्म है open database connectivity. Open database connectivity ये फुल फॉर्म है ओडीबीसी का। नेक्स्ट है टीएफटीपी का पूरा नाम क्या है? तो फुल फॉर्म है टीएफटीपी का ट्रिवियल फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। इसका देखिए W W W service web server और वेब ब्राउज़र के बीच संपर्क स्थापित करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल इस्तेमाल किया जाता है? तो ये है एच टी टी पी यानी कि हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। फिर उस हार्डवेयर को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर से डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में बदलता है और टेलीफोन लाइंस द्वारा भेज सकता है? तो उसे कहा जाता है मॉडेम।
फिर है आईपी एड्रेस कितने क्लासेस में विभाजित होते हैं? तो आईपी एड्रेस पाँच क्लासेस में विभाजित होते हैं। नेक्स्ट है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम का हिस्सा जो स्थायी रूप से मुख्य मेमोरी में रहता है इसे कर्नल कहा जाता है। नेक्स्ट है, एक वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट पर जाना क्या कहलाता है? तो ये ब्राउजिंग कहलाता है। लास्ट क्वेश्चन है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सी जो है ये किसका उदाहरण है? तो ये स्ट्रक्चर्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का उदाहरण है, जो आपने प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सी सुना होगा वो। इसके बाद यहाँ पे है कुछ विविध क्वेश्चन, तो इन्हें भी देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत की पहली बोलने वाली फिल्म कौन सी थी? तो ये थी आलम आरा। और ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ भी चुका है पहले एग्जाम में, याद रखिएगा आलम आरा भारत की पहली बोलने वाली फिल्म थी। नेक्स्ट है, किस यौगिक को सामान्यतः फलों और उसके रस को सुरक्षित रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो ये है सोडियम बेंजोएट। नेक्स्ट है, एक ही स्थान पर लगने वाले दो महाकुंभ मेलों के बीच कितना अंतराल होता है? तो बारह वर्ष का अंतराल होता है। इसके बाद यामिनी राय ने कला के किस क्षेत्र में नाम कमाया है? तो इन्होंने चित्रकला के क्षेत्र में नाम कमाया है यामिनी राय। फिर है जो पुष्कर मेला है ये कहाँ पे आयोजित होता है? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पुष्कर मेला आयोजित होता है अजमेर में। फिर है प्राचीन पौराणिक और विश्वविख्यात हरिहर क्षेत्र का जो मेला है ये कहाँ लगता है? तो हरिहर क्षेत्र का मेला लगता है आपका बिहार में। फिर है उस स्थान का नाम बताइए जहाँ गीतकार श्री त्यागराज के सम्मान में नियमित रूप से त्यागराज आराधना त्यौहार मनाया जाता है। तो ये त्यौहार मनाया जाता है तंजावुर में। नेक्स्ट है, हिंदी के पश्चात भारत की दूसरी सर्वाधिक बोलने बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो हिंदी के बाद भारत में सबसे ज़्यादा बोली जाती है बांग्ला। फिर अब भारत की किस भाषा को इटालियन ऑफ द ईस्ट कहा जाता है? तो तेलुगु भाषा को कहा जाता है इटालियन ऑफ द ईस्ट. फिर देश में एकमात्र किस राज्य की राजभाषा अंग्रेजी है? तो नागालैंड। ठीक है, भारत का एकमात्र राज्य है नागालैंड जहाँ की राज्यभाषा अंग्रेजी है। अब देखिए सार संग्रह तो पूरे हो गए, इसके बाद कुछ हम लोग स्मरणीय तथ्य डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे राष्ट्रीय फैक्ट्स हैं, कुछ पॉइंट्स हैं मेमोरेबल, इन्हें देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, 10 मार्च 2022 को घोषित किस राज्य की विधानसभा निर्वाचन में आम आदमी पार्टी ने सर्वाधिक सीट जीतकर पहली बार सरकार बनाई है? तो इसका आंसर है पंजाब। ठीक है, अभी हाल ही में जो विधानसभा चुनाव हुए थे, निर्वाचन हुए थे, यहाँ पे आम आदमी की पार्टी ने यहाँ पे पंजाब में जीत हासिल की है और यहाँ पे सरकार बनाई है आम आदमी पार्टी ने। तो आम आदमी पार्टी की तरफ से यहाँ पे भगवंत मान जी को मुख्यमंत्री बनाया गया है पंजाब का। ठीक है, तो आपको इनका नाम याद रखना क्योंकि पंजाब के सीएम बने हैं भगवंत मान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2022 में प्रकाशित संयुक्त राष्ट्र संघ की वर्ष 2021 की सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स रिपोर्ट में भारत का कौन सा स्थान है? तो इस साल भारत रहा एक सौ बीसवें नंबर पे, पिछले साल भारत था एक सौ सत्रहवें नंबर पे, ठीक है, इस बार नीचे आ गया है, एक सौ बीसवें नंबर पे आ गया है। भारत का यहाँ पे सूचकांक में यहाँ पे जो पॉइंट्स था, स्कोर था, ये था सिक्सटी पॉइंट ज़ीरो सेवन। तो ये आपको याद रखना है, रैंक याद रखनी है वन हंड्रेड ट्वेंटी। यहाँ पे टोटल कितने देशों को शामिल किया गया था, तो एक सौ पैंसठ देशों को शामिल किया गया था, जिसमें भारत एक सौ बीसवें स्थान पे है। अब बात आती है कि पहले स्थान पे कौन था, तो पहले पे यहाँ पे आपका था फिनलैंड। फिर अब भारत सरकार द्वारा युद्धग्रस्त यूक्रेन से वहाँ रह रहे जो भारतीय हैं उनको विशेष रूप से सकुशल भारत वापस लाने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था, तो ऑपरेशन गंगा चलाया गया था, जिसके तहत यूक्रेन में जो वहाँ पे लोग रह रहे हैं, भारतीय रह रहे हैं, स्टूडेंट रह रहे हैं, मेडिकल छात्र हैं, तो उनको सकुशल वापस लाने के लिए ऑपरेशन गंगा चलाया गया था भारत सरकार के द्वारा, जिसके तहत भारतीय वायुसेना ने वायुयान के थ्रू और जो बसेस हैं उनके थ्रू जो वहाँ पे स्टूडेंट हैं और जो भी भारतीय रह रहे हैं उनको वापस भारत लाया गया था। इसके बाद भारत में विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज जो है ये किस नदी पर निर्माणाधीन है, जो सितंबर 2022 में पूरा हो जाएगा? तो चेनाब नदी पे बन रहा है विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज। ठीक है, तो जम्मू और कश्मीर के रियासी ज़िले में जो चेनाब नदी पड़ रही है, यहाँ पे एक आर्क रेलवे पुल बन रहा है जो कि बक्कल और कौरी स्थानों को जोड़ेगा और ये विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज होगा। तो ये जो ब्रिज है ये नदी की जल सतह से तीन सौ उनसठ मीटर ऊंचा होगा। इसके बाद भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया द्वारा भारत से ट्यूबरक्लोसिस यानी कि टीबी बीमारी को कब तक समाप्त करने का लक्ष्य बताया गया है? तो 2025 का लक्ष्य रखा गया है भारत में, भारत को टीबी मुक्त बनाने के लिए। और ये जो इंफॉर्मेशन है ये विश्व टीबी दिवस पर इंडिया टीबी रिपोर्ट 2022 जारी की गई है, उसमें बताया गया है। क्या भारत के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी ने किस सर्वाधिक आयु के योग गुरु को पद्मश्री से सम्मानित किया है? तो ये हैं स्वामी शिवानंद जी, जिनकी उम्र है 125 वर्ष। ठीक है, तो ये सर्वाधिक आयु के योग गुरु बन गए हैं जिनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। नाम याद रखना आपको, स्वामी शिवानंद। इसके बाद भारत सरकार ने किस प्रशासनिक अधिकारी को भारतीय बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण यानी कि आईआरडीए का चेयरमैन बनाया है नया? तो ये हैं देवाशीष पांडा जी। ठीक है, तो देवाशीष पांडा जी नए चेयरमैन बन गए हैं आईआरडीए के। इसके बाद मार्च 2022 में जारी वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में भारत का 146 राष्ट्रों में कौन सा स्थान है? तो भारत रहा है 136वें स्थान पे। ठीक है, एक सौ एक सौ छत्तीसवें स्थान पे रहा है भारत, अभी हाल ही में जारी की गई वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में। और टॉप पे कौन रहा है? तो इसमें भी टॉप पे रहा है फिनलैंड।
भारत रहा है एक सौ छत्तीसवें नंबर पे। इसके बाद देखते हैं भारत के किस विकलांग धावक खिलाड़ी ने दुबई में आयोजित 2022 के world para athletics grand prix में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीता है? तो ये है प्रणव प्रशांत देसाई। तो धावक हैं ये प्रणव प्रशांत देसाई। इन्होंने 200 मीटर टी सिक्सटी फोर प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त किया है और इसके लिए इन्हें स्वर्ण पदक दिया गया है। इसके अलावा आपको कुछ नाम और याद रखने हैं। तो भारत के सोमेश्वर राव समुद्री, ठीक है, सोमेश्वर राव समुद्री ने लंबी कूद में और मोहित ने जेवलिन थ्रो में यहाँ पे स्वर्ण पदक जीता है। तो तीन नाम आपको यहाँ से याद रखने हैं। इसके बाद है भारत की पुरुष ट्रैप शूटिंग टीम ने मार्च 2022 में शॉटगन वर्ल्ड कप में कौन सा पदक जीता है? तो यहाँ पे भारत की टीम ने जीता है रजत पदक। तो ये जो टूर्नामेंट था ये कहाँ पे हुआ था? ये निकोसिया जो कि साइप्रस में यहाँ पे आयोजित हुआ था शॉटगन वर्ल्ड कप। और यहाँ पे पृथ्वीराज टोंडाइमेन, विजय कपूर और जोरावर सिंह संधू की ट्रैप टीम ने रजत पदक जीता है। इसके अलावा स्वर्ण पदक किस टीम को प्राप्त हुआ? तो स्वर्ण पदक जीता है कुवैत की टीम ने। फिर अब भारत के किस राज्य ने पहली बार कार्बन न्यूट्रल फार्मिंग करने के लिए 2022-23 के बजट में धन आवंटित किया है? तो ये राज्य है केरल। ठीक है, तो केरल ने 2022-23 का जो बजट है उसमें 6 करोड़ का प्रावधान दिया है कार्बन न्यूट्रल फार्मिंग के लिए, और ये भारत का पहला राज्य ऐसा करने वाला है। इसके बाद अब किस पूर्व भारतीय खिलाड़ी को मालदीव में स्पोर्ट्स आइकन से मार्च 2022 में सम्मानित किया गया है? तो भारतीय पूर्व क्रिकेटर हैं सुरेश रैना, इनको हाल ही में यहाँ पे मतलब कि जो मालदीव है वहाँ के स्पोर्ट्स आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इसके बाद किस भारतीय तटरक्षक पेट्रोलिंग जहाज को 16 मार्च 2022 को कमीशन किया गया है? तो ये है आईसीजीएस सक्षम। ठीक है, आईसीजीएस सक्षम को भारतीय तटरक्षक में यहाँ पे शामिल किया गया है। तो गोवा शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा ये वेसल बनाया गया है, जिसका जो कि एक ऑफशोर पेट्रोल वेसल है, जिसका नाम दिया गया है आईसीजीएस सक्षम। और ये जो जहाज़ है इस श्रेणी का पांचवा जहाज़ था और ये जहाज़ है कोची में इसको सम्मिलित कमीशन किया गया है। इसके बाद है भारत की महिला टीम ने पहली बार किस खेल में मार्च 2022 में कांस्य पदक जीता है? तो यहाँ पे है विश्व पैदल चाल चैंपियनशिप। इसमें भारत की सुनीता प्रजापति, भावना जाट और रवीना की महिला टीम ने विश्व पैदल चाल चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता है। ये जो चैंपियनशिप थी ये ओमान के मस्कट में हुई थी और ये इम्पॉर्टेंट है। क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि इस प्रतियोगिता में भारत की महिलाओं द्वारा अब तक का ये पहला पदक जीता गया है। इसके बाद संगीत नाटक अकादमी द्वारा वर्ल्ड कठपुतली यानी कि पपेट्री दिवस 21 मार्च 2022 से कौन सा उत्सव भारत के पांच शहरों में मनाया गया? तो यह है पुतुल उत्सव। पुतुल उत्सव मनाया गया कहाँ कहाँ पे? दिल्ली, वाराणसी, हैदराबाद, अंगुल और अगरतला। यहाँ पे संगीत नाटक अकादमी द्वारा 21 से 23 मार्च तक पुतुल उत्सव मनाया गया है।
अब आगे बढ़ते हैं अंतर्राष्ट्रीय तथ्य की तरफ। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, मार्च 2022 में घोषित पचहत्तरवें बाफ्टा अवार्ड में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म एवं उसके निर्देशक को सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार मिला गया है, दिया गया है? तो फिल्म का नाम है the power of the dog. ठीक है, तो अभी हाल ही में मार्च 2022 में पचहत्तरवें बाफ्टा यानी कि ब्रिटिश एकेडमी फिल्म अवार्ड दिए गए हैं। तो इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया गया है the power of the dog. इसके अलावा इसी फिल्म के जो निर्देशक थे उनको सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार दिया गया है, जो कि थे जेन कैंपियन। ये निर्देशक का नाम था, ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद है, मध्य एशिया का वह पहला राष्ट्र कौन सा है जिसने तालिबान सरकार के राजदूत को अपने यहाँ मार्च 2022 में मान्यता दी है? तो यह है तुर्कमेनिस्तान। ठीक है, तो तुर्कमेनिस्तान मध्य एशिया का पहला राष्ट्र बन गया है जिन्होंने तालिबान सरकार के राजदूत को अपने यहाँ मान्यता दी है। और जो राजदूत हैं इनका नाम याद रखिएगा, फजिल मोहम्मद साबिर, ये राजदूत का नाम है फजिल मोहम्मद साबिर। फिर है नाटो के यूरोप व नॉर्थ अमेरिका के 27 देशों द्वारा नॉर्वे में संयुक्त सैन्य अभ्यास मार्च 2022 में जो हुआ है, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है exercise cold response 2022। Exercise cold response 2022 ये एक्सरसाइज का नाम था। इसके बाद 16 मार्च 2022 को प्यूर्टो रिको में आयोजित मिस वर्ल्ड 2021 में विजेता कौन रही हैं? तो ये हैं कैरोलिना ब्लिवास्का। कैरोलिना ब्लिवास्का इन्होंने जीता है मिस वर्ल्ड 2021 का। ये है कहाँ की? ये हैं पोलैंड की। इसके बाद है उत्तर कोरिया द्वारा अब तक की सबसे बड़ी किस अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल यानी कि आईसीबीएम का परीक्षण किया गया है? तो यह है होसोंग 17। ये अब तक की सबसे बड़ी अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल है। कहता है संयुक्त राष्ट्र के अलाभकारी सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशंस नेटवर्क द्वारा वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2022 जो अभी प्रकाशित की गई थी, इसमें लगातार पाँचवें वर्ष कौन सा देश सबसे ऊपर रहा है? तो मैंने आपको अभी रिसेंट में बताया फिनलैंड था टॉप पे इस इंडेक्स पे, और ये लगातार पाँच सालों से फिनलैंड ही सबसे ऊपर रह रहा है। इसके बाद यूक्रेन में रूसी आक्रमण के चलते भारत ने यूक्रेन में स्थित अपने दूतावास को कहाँ स्थानांतरित कर दिया है? तो आप सभी को पता है कि रसिया और यूक्रेन के बीच में कैसा सिचुएशन बना हुआ है, तो इसी कारण से जो यूक्रेन में भारत की एम्बेसी है यानी कि दूतावास है उसको अभी शिफ्ट कर दिया गया है टेम्परेरी रूप से पोलैंड में। फिर विश्व की कौन सी एयरलाइन सोलर एविएशन ईंधन का प्रयोग करने वाली पहली एयरलाइन होगी? तो यह है स्विस इंटरनेशनल एयरलाइन, जो कि सोलर एविएशन ईंधन का प्रयोग करेगी और ये विश्व की पहली एयरलाइन बनेगी ऐसा करने वाली। फिर है गणित के क्षेत्र का प्रतिष्ठित एबल प्राइज जो कि अभी मार्च 2022 में दिया गया है, ये किस अमेरिकन गणित गणितज्ञ को प्रदान किया जाएगा, ये घोषणा की गई है? तो डेनिस पी सुलिवान।
डेनिस पी सुलिवान को दिया जाएगा एबल प्राइज़ 2022 का। ठीक है, और ये जो एबल प्राइज़ है ये गणित के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार माना जाता है। ठीक है, इसके बाद है ऑस्ट्रेलिया की किस युवा महिला खिलाड़ी ने टेनिस अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो ये है एशले बार्टी, जो कि विश्व टेनिस में नंबर वन पे थी, नंबर वन महिला खिलाड़ी थी। इन्होंने हाल ही में टेनिस से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। तो आपको एशले बार्टी याद रखना है और ये ऑस्ट्रेलिया की थी, ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलती थी, याद रखना है। इसके अलावा 2022 में ये ऑस्ट्रेलियन ओपन की विजेता भी थी, ये भी आपको याद रखना है, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। और 2019 में इन्होंने फ्रेंच ओपन भी जीता था। इसके बाद भारत पाकिस्तान स्थायी सिंधु आयोग की वार्षिक बैठक मार्च 2022 में कहाँ संपन्न हुई है? तो ये इस्लामाबाद पे संपन्न हुई है। इसके बाद है दक्षिण कोरिया में मार्च 2022 में संपन्न चुनाव में कौन नया राष्ट्रपति निर्वाचित हुआ है? तो यहाँ पे यून सुक योल, ठीक है, दक्षिण कोरिया में अभी राष्ट्रपति चुनाव हुए थे जहाँ पे यून सुक योल को नया राष्ट्रपति निर्वाचित किया गया है। इसके बाद है आर्किटेक्चर क्षेत्र का प्रतिष्ठित प्रित्जकर पुरस्कार जो है ये 2022 का पुरस्कार किसे प्रदान करने की घोषणा की गई है? तो ये डी फ्रांसिस केरे, ठीक है, डी फ्रांसिस केरे को दिया जाएगा आर्किटेक्चर क्षेत्र का प्रतिष्ठित प्रित्जकर पुरस्कार 2022 का। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि World Health Organization W H O Global Centre for Traditional Medicine की कहाँ स्थापना का निर्णय मार्च 2022 में लिया गया है? तो इसकी स्थापना होगी भारत में। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन एवं भारत के आयुष मंत्रालय द्वारा मार्च 2022 में एक समझौता किया गया है जिसके तहत गुजरात के जामनगर में जी सी टी एम यानी कि Global Trade for Traditional Medicine की स्थापना की जाएगी। और लास्ट क्वेश्चन है तेरहवें शीतकालीन पैरालंपिक खेलों में किस राष्ट्र का सर्वाधिक पदक जीतकर पदक तालिका में शीर्ष स्थान रहा है? तो सबसे ऊपर रहा है चीन। ठीक है, तेरहवें शीतकालीन पैरालंपिक थे जो कि चीन के बीजिंग में हुए, अभी हाल ही में संपन्न हुए हैं और इसमें सबसे ऊपर रहा है चीन। चीन ने टोटल यहाँ पे 61 मेडल जीते हैं जिसमें 18 स्वर्ण, 20 रजत और 23 कांस्य थे और सबसे ऊपर रहा है चीन। तो आज के अंक में बस इतना ही। आई होप आपको सेशन यूज़फुल लगा होगा। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि जैसे ही अगला वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन आ जाए। इसके अलावा अगर आपको वीडियो को लेकर कुछ डाउट हैं, कुछ सजेशन है तो आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और आप online study academy को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पे आपको डेली Current affairs है, डेली वोकैब है, डेली जीके है, अलग-अलग न्यूज़पेपर मैगजीन की पीडीएफ्स हैं, सब कुछ आपके एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट चीज़ें एक ही प्लेस पे अवेलेबल है। तो मेक श्योर वहाँ पर भी ज्वाइन करिएगा। टेलीग्राम पे जुड़ने के लिए आपको जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you guys.